थे हलो फ्रेंडज वेलकम टू माई चैनल दोस्तों अगर आपको भीक्र cowboy अपने क्रडिट काट के बिल का के पेमिंट करना है तो वैसे तो क्रिड़ी कॉछ सारे याप के गातर हैं जैसे कि ख्रडों क्रेड के फूर आपका कैस्पेंट हो जाता है लेकिन वहां पर आपको किस तरह का क्या cashback नहीं मिलता, मिलता भी है तो कुछ चिल्लारी मिलता है, लेकिन मैं इस वीडियो में एक ऐसे एप के बारे में बताऊंगा, जिसके थूँ अगर आप अपने credit card का bill का payment करेंगे, तो आपको अच्छा खासा cashback मिल जाएगा, आप जित 1.5% का cashback मिल गया, तो वह कौन सा आप उसके बारे में आपको बताऊंगा, किस तरह से आपको credited का bill का payment के थूँ करना है, वह भी आपको इस वीडियो में पता चलेगा, तो आप वीडियो का प्ली सुरू से लेके last तक जूर देखिएगा, अगर आप ए credit card user है, और आपके card क bill due है, तो आप इस app को यूज करके अच्छा कैसा cashback भी कमा सकते है, bill payment करके, यह बहुत ही अच्छा offer आ रहा है, तो चलेए वीडियो को पटापट सुरू करते हैं, किस तरह से आपको इस cashback लूटना है, उससे पहले request करूँगा, चैनल पर फिर्स्ट आम आई है ते चैनल को तुरन सबस्क्राइब कर दिजे, वीडियो को लाइक कर दिजे, बैल नोटिफिकेशन आईगन दबा लिजे, साथ ही मेरे टेलिग्राम चैनल को भी जॉइन करना ना बुले, यहां पर मैं आपको हल तरह की लूट के अपडेट्स रेगुलर देते रहता हूँ, यहां से लिंक पे क्लिक करके आप इस एप को प्ले स्टोर से डाउलोड करके इंस्टॉल कर लिजे, या फिर आप डायरेक्ट भी प्ले स्टोर से इस एप को डाउलोड करके इंस्टॉल कर लिजे, अपने किसी भी मुवाइल नंबर से साइन अप कर लिजे, आपके जितने भी घर मे minimum credit card का bill payment करेंगे तो आपको flat 1.5% का cashback यानि कि flat 1.500 रुपए का cashback मिल जाएगा लेकिन यहाँ पे आप एक बजाज फिंसर वैप से येवल first time bill payment पे ही ये offer का फायड़ा उठा सकते हैं यानि कि एक बजाज फिंसर अकाउंट से आप 10,000 रुपए का payment करके 1.500 रुपए का cashback ले सकते हैं फिर अगर आपको 10,000 का payment करके 1.500 का cashback लेना है तो उसके लिए आपको दूसरा बजाज फिंसर वैप यूज करना होगा मेरे पास जो 109 बजाज फिंसर वैप के अकाउंट है सभी active अकाउंट है और अब तक मैंने 5 बजाज फिंसर वैप से 10-10,000 रुपए का credit card का बिल पेमिट करके 1.500 रुपए का cashback ले लिया है सभी अकाउंट से यानि कि 7.500 रुपए तो मेरे अल्रड़ी बन चुके हैं और यह जो credit card का बिल का पेमिट है मेरा तो instantly card में credit भी हो गया यहां पि मैं आपको बता दूँ अगर आप SBA का credit card का बिल का पेमिट करते हैं City bank की बिल का पेमिट करते हैं या IDFC first bank की card का पेमिट करते हैं तो instantly payment आपकी card account में सेटल हो जाता है वही अगर आप ICIC bank का पेमिट करते हैं तो पेमिट सेटल होने में 2-3 दिनों का time लग सकता है लेकिन सेटल हो जाएगा इसके लिए घबराने की जुरुत नहीं है मैंने भी अपने ICIC bank का पेमिट किया था और 3 दिट बाद मेरा सेटलमेंट हो गया तो अचलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ आपको किस तरह से बजाज फिंसर वैप को यूज करना है अपने कार्ड का बिल पेमिट करना और 1.5 रुपे का cashback कमाना है आपको सबसे पहले अपने बजाज फिंसर वैप को open करना है home screen आपके सामने इस तरह की दिखाई देगी यहाँ पे दोस्तों देखे bills and recharge बोलके एक section है side में view all है view all पे आप जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का एक pop-up आ जाएगा जाने के get flat 150 cashback on first credit card bill payment आप जैसे इस pop-up पे क्लिक करेंगे आप इस page पे आ जाएगे यहाँ पे देखे मैंने already अपने ICICB bank के credit card का bill बजाज फिंसर वैब से पे किया हुआ है तो मैं अगर फिर से payment करूँगा तो मुझे cashback नहीं मिलेगा क्योंकि जैसे मैंने बताया था एक बजाज फिंसर वैकाउंट पे first credit card bill payment पर यह आपको offer मिलेगा तो मैं आपको दिखा रहा है आपको किस तरह से बजाज फिंसर वैब को यूज करना है अब आप यह select bank पे click करेंगे तो आप कैसा हमने सभी bank के credit card के list आ जाएगी जैसे देखिए access bank, HDFC, ICI, SBI card American Express, Bank of India, Bank of Maharashtra, B.O.B कहने का मतलब है सभी credit card के बिल का payment आप यहां से कर सकते हैं तो यह तो पहला तरीका हुआ आपके इस तरह से बजाज फिंसर वैब को यूज करके credit करके section में जाके बिल payment कर सकते हैं अब दूसरा तरीका है अगर आपको इस तरह का pop-up नहीं आ रहा है तो आप home screen पे आईए home screen पे नीचे आपको एक offers बोल के tap दिखाई देगा आपको offers पे क्लिक करना है उसके बाद आपके सामने इस तरह का page आजाएगा page को थोड़ा scroll कीजिए और एकदम bottom में जाएए यहां पे आपको दिखाई देगा payment offers payment offers के side में आपको view all दिखाई देगा view all पे क्लिक कीजिए फिर आपके सामने इस तरह का page आजाएगा यहां पे एकदम last में आप एक offer देखिए credit card bill get flat 150 cashback और बजाज पे UPI see details पे अगर हम क्लिक करते हैं तो यहां देखिए credit card bill get flat 150 cashback via बजाज पे UPI minimum transaction 10,000 और यह offer 30 November 2022 तक valid है reward flat cashback of 150 on first credit card bill payment of minimum 10,000 using any payment mode यहां बता रहा है लेकिन आपको बजाज पे UPI से ही payment करना है और सबसे पहले आप अपने बजाज फिनेंस एप को अगर अगर आपके फोन में तो उसे अपडेट कर लीजेगा यहां देखिए नीचे applicable once per user offer valid for limited period of time यानि 30 November तक यह offer valid है तो उससे पहले आप अपने सभी बजाज फिनसर्व एकाउंट से इस offer को लूट लीजे तो यहां से अगर आप पेन आप पे क्लिक करेंगे तो फिर आप इस तरह के page पे आजाएंगे यहां पे आप देख सकते electricity, mobile prepared, mobile post paid तो आपको इसे scroll करते रहना है left to right तो यहां पे आपको credit card का section दिखाई देगा आपको credit card पे tap करना है फिर आप उसी page पे आजेंगे जो मैंने आपको पहले दिखाया था यहां से आप अपने credit card को select कर सकते हैं कौन सा bank creditor का bill का payment आप करना चाहते हैं तो दोस्तो अब मैं अपने एक नए बजाज फिंसर्व एकाउंट से 10,000 रुपीज का अपने SVAE card का payment करूँगा तो मैंने अपने SVAE card के नंबर यहां पे एंटर कर दिया है amount यहां मैं एंटर करूँगा 10,000 रुपीज उसके बाद यहां नीचे देखिए अगर आप exactly अपने due date पे payment कर रहे हैं तो इस transaction से बचिए क्योंकि यहां पे clearly बोल रहा है कम से कम दो दिन का time लग सकता है बहुत से card में instant payment हो जाता है जो मैंने आपको अलड़ी बता है जैसे कि SBI, Citi Bank लेकिन ICIC, HDFC या किसी और bank के card में payment reflect करने में दो दिन या उसे ज़्यादा का time लग सकता है तो यह सोच समझकर ही payment कीजिएगा तो मैंने proceed to pay पे click किया आप मैं अपने बजाज UPI को select कर लेता हूँ pay now पे click करता हूँ अपना UPI pin यहां पे enter करता हूँ और यह देखिए payment successfully complete हो चुका है और payment complete होते ही यहां देखिए मुझे एक scratch card मिल गया जिसका message भी मुझे मिल चुका है फिर आपको बजाज फिंसर्फ के home screen पे आना है नीचे आपको reward step पे click करना है अब यहां top पे देखिए यहां दिखा रहा one scratch card available तो जैसे ही आपको इस पे click करेंगे आपको यहां पे एक scratch card दिखाई देगा जैसे मैंने इससे scratch किया अब देखिए मुझे 150 रुपीज का cashback मिल चुका है और यह जो 150 रुपीज का cashback है यह मेरे बजाज फिंसर wallet मेड हो गया अब यहां जो आपको cashback मिलेगा उसे आप अपने bank account में नहीं ले सकते इस cashback को आपको अपने mobile post paid prepaid recharge पर यूज करना होगा आप DTS recharge कर सकते हैं LPG electricity bill payment कर सकते हैं तो इस तरह से दोस्तों आप अपने multiple बजाज finance account से 10,000 रुपे का payment कीजे और हर payment पे 10,000 रुपे का cashback कमाईए यह बहुत बड़ी loot हो सकती है आप multiple card के payment करके डेड़ डेड़ सो करके काफी अच्छा cashback यहां से loot सकते हैं तो आसकता आपको information अच्छी लगी होगी और आप भी इसका fire out आएंगे वीडियो के लाइक करना ना भूले वीडियो तेखने के लिए धन्यवाद थैंक यू फो वाचिंग